ओम शांति ओम शांति आज 10 निमेंबर 2020 दिन शुक्रिवार की साकार मुरली आईए अब सुनते हैं मीठे मीठे बाप दादा के मधुर महावाक्यों को मीठे बच्चे तुम्हें बाप समान मुरली धर जरूर बनना है मुरली धर बच्चे ही बाप के मददकार है बाप उन पर ही राजी होता है प्रश्न किन बच्चों की बुद्धी बहुत बहुत निर्मान हो जाती है उत्तर जो अविनाशी क्यान रतनों का दान कर सच्चे फ्लेंथ्रोफिस्ट बनते हैं होश्यार सेल्समेन बन जाते हैं उनकी बुद्धी बहुत बहुत निर्मान हो जाती है सर्विस करते करते बुद्धी रिफाइन हो जाती है दान करने में कभी भी अभिमान नहीं आना चाहिए हमेशा बुद्धी में रहे कि शिब बाबा का दिया हुआ दे रहे हैं शिब बाबा की याद में रहने से कल्यान हो जाएगा गेत तुम ही हो माता, पिता तुम ही हो, तुम ही हो पंधू, सखा तुम ही हो ओम शंते सिर्फ मात पिता वाला गीत सुनाने से नाम सिद्ध नहीं होता पहले शिवाय नमह का गीत सुनकर फिर मात पिता वाला सुनाने से नौलेज का पता पड़ता है मनुष्य तो मंदिरों में जाते हैं लक्ष्मी नारायन के मंदिर में जाएंगे क्रिश्न के मंदिर में जाएंगे सबके आगे तुम मातपिता कह देते हैं बिगर अर्थ पहले शिवायनमह वाला गीत सुनाएं फिर मातपिता वाला सुनाने से महिमा का पता पड़ता है नया कोई भी आए तो यह गीत अच्छे है समझाने में सहज होता है बाप का नाम ही है शिव ऐसे तो नहीं कहेंगे शिव सर्वव्यापी है फिर तो सबकी महिमा एक हो जाए उनका नाम ही है शिव दूसरा कोई अपने पर शिवाए नमह तो कोई को भी कह नहीं सकते देधारी को शिवाए नमह थोड़े ही कहेंगे यह समझाने का है परंतु तुम बच्चों में भी नमबरवार है कहां अच्छे अच्छे बच्चे भी पॉइंट्स मिस कर देते हैं मिया मिठु तो अपने को बहुत समझते हैं इसमें दिल की सफाई चाहिए हर बात में सच बोलना सच होकर रहना है टाइम लगता है दे अभीमान में आने से फिर फैमिलियरिटी आदी सब बाते आ जाती अभी ऐसे कोई कह नहीं सकता कि हम दे ही अभीमानी है फिर तो करमाती तवस्था हो जाए नंबर वार है कोई तो बहुत कपूत बच्चे हैं मालूम पढ़ जाता है कौन बाबा की सर्विस करते हैं जब शिबाबा की दिल पर चड़ें तब रुद्रमाला के नस्दीक हों और तख्त के लाइक बने लोकिक बाप की दिल पर भी सपूत बच्चे ही चड़ते हैं जो बाप के साथ मददगार बन जाते हैं यह भी बेहद के बाप का अविनाशी ग्यान रतनों का धंदा है तो धंदे में मदद देने वाले पर बाप भी राजी रहेगा अविनाशी ग्यान रतन धारन कर और धारन कराने है कोई समझते हैं हमने इंशोर किया है उसका तो तुमको मिल जाएगा यह तो बहुतों को दान करना है बाप मुआफिक अविनाशी ग्यान रतनों का फ्लेंथ्रोफिस्ट बनना है बाप आते ही हैं ग्यान रतनों से जोली भरने धन की बात नहीं बाप को सपूत बच्चे ही पसंद होते हैं व्यापार करना नहीं जानते तो वह मुरलीधर सोधागर का बच्चा कहला कैसे सकते लज्जा आनी चाहिए मैं धन्दा तो करता नहीं हूँ सेल्समें जब होश्यार देखा जाता है तो फिर उनको भागिदार बनाया जाता है ऐसे ही थोड़ी भागिदारी मिल जाती है इस धन्दे में लग जाने से फिर बहुत निर्मान बुद्धी हो जाती है सर्विस करते करते बुद्धी रिफाइन होती है बाबा मम्मा अपना अनुभव सुनाते है बाबा है सिखलाने वाला ये तो जानते हो ये बाबा अच्छी धारना कर अच्छी मुरली सुनाते है अच्छा समझो इसमें शिबाबा है वे तो है ही मुरली धर परंतु यह बाबा भी तो जानता है ना नहीं तो इतना पद कैसे पाते है बाबा ने समझाया है कि हमेशा समझो शिबाबा सुनाते है शिबाबा की याद रहने से तुम्हारा भी कल्यान हो जाएगा इन में तो शिबाबा आते है वह मम्मा अलग बोलती है मम्मा की हैसित में उनका नाम बाला कर रहा है क्योंकि फीमेल को लिफ्ट दी जाती है कहते है न जैसी है वैसी है मेरी है संभालना ही है पुरुष लोग ही ऐसे कहते है स्त्री ऐसे नहीं कहती जैसे है वैसे है बाप भी कहते बच्चे जैसे हो वैसे हो संभालना ही है नाम भी बाला बाप का ही होता है यहां बाप का नाम तो बाला है ही फिर शक्तियों का नाम बाला होता है उनों को सर्विस का अच्छा चांस मिलता है दिन प्रती दिन सर्विस बहुत सहज हो जानी है ग्यान और भगती दिन और रात सत द्वापर कल्यूग है रात दुख सत्यूग में भक्ती होती नहीं कितना सहज है परन्तो तकदीर में नहीं है तो धारना नहीं कर सकते पॉइंट्स तो बहुत सहज मिलती है मित्र संबंदियों के पास जा करके समझाओ अपने घर को उठाओ तुम तो ग्रेस्ट वेवार में रहने वाले हो तो बहुत सहज रीती से कोई को भी समझा सकते हो सत्यूग में पापात्मा का नाम नहीं यहां ही अजामिल गणिकाएं अहिल्याएं पापात्माएं हैं आदा कल्प स्वर्ग कहा जाता है फिर भगती शुरू होती है तो गिरना शुरू हो जाता है गिरना भी है जरूर सुरेवन्शी गिर कर चंद्रवन्शी बनते हैं फिर गिरते ही आएंगे द्वापर से सब गिराने वाले ही मिलते आएं ये भी तुम अभी जानते हो दिन प्रति दिन तुम्हारे में ताकत आती जाएगी साधूओं आदि को समझाने के लिए भी युक्तिया निकालते रहते हैं आखरीन समझेंगे जरूर की बरोबर परमपिता परमत्मा सर्व व्यापी कैसे हो सकता है समझाने लिए पॉइंट्स बहुत हैं बक्ति पहले अव्यभीचारी फिर व्यभीचारी बनती है कलाएं कम होती है अभी कोई कला नहीं रही है जाडव गोले में भी दिखाया है कि कलाएं कैसे कम होती है most easy है समझाना परंतु तकदीर में नहीं है तो समझा नहीं सकते देही अभीमानी बनते नहीं है पुरानी देह में अटके रहते हैं बाप कहते हैं इस पुरानी देह से ममत्व तोड अपने को आत्मा समझो देही अभीमानी नहीं बनेंगे तो पद भी उचपद पा नहीं सकेंगे स्टूडेंट ऐसे थोड़े ही चाहेंगे कि लास्ट में बैठे रहें मित्र संबंधी, टीचर, स्टूडेंट आदी सब समझ जाएंगे इनका पढ़ाई में ध्यान नहीं है यहां भी समझते हैं, श्रीमत पर नहीं चलते हैं तो फिर यही हाल होगा कौन प्रजा बनेंगे, कौन दास दासी सब समझ जाते हैं, बाप समझाते हैं अपने मित्र संबंधियों का कल्यान करो यह काईदा होता है, घर में बड़ा भाई होता है तो छोटे भाई को मदद देना उनका फर्ज है इसको कहा जाता है, charity begins at home बाप कहते हैं, धन दिये, धन ना खुटे धन दोगे नहीं, तो मिलेगा भी नहीं पदपा नहीं सकेंगे चांस बोट अच्छा मिलता है, रहम दिल बनना है तुम सन्यासियों, साधूँँ पर भी रहम दिल बनते हो कहते हो, आकर समझो, तुम अपने पारलोकिक बाप को नहीं जानते हो जो बाप भारत को हर कल्प सदा सुख का वर्सा देते हैं कोई भी जानते नहीं, कहते हैं, ओफिसर्स भी ब्रष्टाचारी हैं तो फिर शेष्टाचारी कौन बनाएंगे आज कल तो साधू समाज का बड़ा मान है तुम लिखते हो बाप इन सब पर भी रहम करते हैं तुम वे वंडर खाएंगे आगे चल तुम्हारा नाम बाला होगा तुम्हारे पास बहुत आते रहेंगे परदर्शनी भी होती रहेगी आखरीन कोई जागेंगे जरूर सन्यासी लोग भी जागेंगे जाएंगे कहां एक ही हट्टी है बड़ी इंप्रूब्मेंट होती रहेगी अच्छे-च्छे चित्र निकलेंगे समझाने के लिए जो कोई भी आकर पढ़े जब भंबोर को आग लगेगी तब मनुष्य जागेंगे परन्तु टू लेट बच्चों के लिए भी ऐसा है पिछाडी में कितना दोड सकेंगे रेस में भी कोई पहले आहिस्ते आहिस्ते दोडते हैं विन की प्राइस थोड़ो को ही मिलती है ये तुम्हारी भी घुड दोड है रुहानी यात्रा की दोड़ी पहनाने के लिए भी ज्यानी तू अत्मा चाहिए बाप को याद करो ये भी ज्यान है न ये ज्यान और किसी को नहीं है ज्यान से मनुष्य हीरे जैसे बनते हैं अज्यान से कोड़ी जैसे बनते हैं बाप आकर सतोप्रधान प्रालब्द बनाते हैं फिर वह थोड़ी-थोड़ी होकर कमती होती जाते हैं यह सब वाइंट्स धारणा कर एक्ट में आना है तुम बच्चों को महधानी बनना है भारत को महधानी कहते क्योंकि यहां ही तुम बाप के आगे तन, मन, धन सब अरपन क कर देते हैं भारत में बहुत ही महधानी है बाकी बनुष्य सब अंदश्रदा में फसे हुए रहते हैं यहां तो तुम ईश्वर की शरणागती में आये हो रावन से दुखी हो आकर राम की एश्लम ली है तुम सब शोकवाटिका में थे अब फिर अशोकवाटिका में शर्णागती में सुख नहीं आता तकदीर में नहीं है उन्हों को माया रावन की शर्ण चाहिए इश्वर की शर्णागती से निकल कर माया की शर्ण में जाना चाहते हैं आश्चरे की बात है न यह शिवाय नमह वाला गीत अच्छा है तुम बजा सकते हो मनुश्य तो इसका अर्थ समझ न सके तुम कहेंगे हम श्रीमत पर यथार्थ अर्थ समझा सकते हैं वे तो गुडियों का खेल करते हैं ड्रामा अनुसार इन गीतों की भी मदद मिलती है बापका बन कर और सर्विसेबल ना बना तो दिल पर कैसे चड़ सकते हैं कई बच्चे कपूत बन तो कितना न दुख देते हैं या तो अम्मा मरे तो हल्वा खाओ बीबी मरे तो भी हल्वा खाओ रोएंगे पीटेंगे नहीं ड्रामा पर मजबूत रहना चाहिए ममा बाबा भी जाएंगे अनन बच्चे भी एडवांस में जाएंगे पाड़ तो बजाना ही है इसमें फिक ऐसे नहीं कि ममा बाबा कोई परिपूर्ण हो गए हैं परिपूर्ण अवस्था अंत में होगी इस समय कोई भी अपने को परिपूर्ण कहना सके यह नुकसान हुआ कोई खिट-पिट हुई अखबार में बीके के लिए हाहाकार हुआ यह सब भी कल्प पहले हुआ था फिक् बात अलग है वह तो अपने लिए ही करते हैं यह तो ग्यान रतनों का दान औरों को देना है बाप को पूरा याद नहीं करेंगे तो विकर्मों का बोजा जो सिर पर है वह खुल पड़ेगा परदर्शनी में भी समझाने वाले लायक चाहिए होश्यार बनना चाहिए मज़ा आता है रात को याद करने में इस रुहानी साजन को फिर प्रभात में याद करना है बाबा आप कितने मीठे हो क्या से क्या बना रहे हो अच्छा मीठे मीठे सिखी लदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुहानी बाप की र दुहानी बाप दादा को याद प्यार गुड बॉनिंग और नमस्ते। वर्दान स्वराज्य की सत्ता द्वारा विश्वराज्य की सत्ता प्राप्त करने वाले मास्टर सर्वशक्ती मानभव। अब बाप दादा के वर्दान को विस्तार में समझेंगे। जो इस समय स्वराज्य सत्ताधारी अर्थात करमेंद्रिय जीत हैं वही विश्व की राज्य सत्ता प्राप्त करते हैं। स्वराज्य अधिकारी ही विश्वराज्य अधिकारी बनते हैं। तो चेक करो, मन, बुद्धी और संसकार जो आत्मा की शक्तियां हैं, आत्मा इन तीनों की मालिक है, मन आपको चलाता है या आप मन को चलाते हैं, कभी संसकार अपनी तरफ खीच तो नहीं लेते हैं, स्वराज अधिकारी की स्थितीत सदा, मास्टर सर्वशक्ती मान है, जिसमें कोई भी शक्ती की कमी नहीं, स्लोगन, सर्वखजानों की चाबी मेरा बाबा, साथ हो तो कोई भी आकर्शन आकर्शित कर नहीं सकती, सर्वखजानों की चाबी मेरा बाबा साथ हो तो कोई भी आकर्शन आकर्शित कर नहीं सकती ओम शांति